Friends, welcome back to my channel art factory PD. Friends, आज मैं आप सभी को एक इफ़ेक्ट दिखाने के लिए लेकर आई हूँ और इफ़ेक्ट है एक्रामाइन डाइज, यानी कि डाइज कलर जो पिगमेंट्स भी बोला जाता है, जिनको पिगमेंट्स भी बोलते हैं कुछ लोग, उनका जो इफ़ेक्ट है वो लिनन के fabric पर कैसा रहता है और वो भी बिना बाइंडर के। सो, बिल्कुल लिक्विड कलर को हम किस तरह से मैनेज करते हैं डेलिकेट फैब्रिक्स पर, वो आज मैं आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखेंगे तभी आप समझ पाएंगे कि कितना मुश्किल होता है, कितना जो है ना ट्रिक्स लगानी पड़ती हैं, तरीके देखने पड़ते हैं अगर हम किसी डेलिकेट fabric पर करते हैं। और फ्रेंड्स, जो आने वाली है एक वीडियो और उसमें मैं आपको बताऊंगी कि fabric painting को एज ए बिजनेस हम किस तरह से इस्टेब्लिश कर सकते हैं। सो उसका पूरा तरीका, पूरा ब्यौरा मैं नेक्स्ट वीडियो में लाने वाली हूँ। तब तक बहुत सारी सब्सक्रिप्शन आ जाए, यानी कि आप बहुत सारी वीडियोस को शेयर कर दीजिए और जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइए ताकि बेल आइकन को भी प्रेस कर लें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। सबसे पहले आप लोग बिजनेस सेटल करें और सबसे पहले आप लोग पैसे कमाएं। और वीडियो पसंद आए ना तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को शेयर तो कर ही दीजिए। तो चलिए अब बातें क्यों करते हैं, हम देखते हैं एक्रामाइन डाइज का असर linen fabric पर। सो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ, आज की वीडियो के लिए मैं जो हमारे pigment कलर्स हैं वो यूज़ करूँगी और उसके साथ एक्रोफिक्स तो यूज़ करती ही हैं। ये मैंने आपको बेसिक वीडियो में बताया था किस तरह से जो है ना डाइज कलर को हम रेडी करते हैं। सो, आज फिर से मैं आपको बता रही हूँ, देखिए येलो कलर है जो मैं उसको ले रही हूँ। थोड़ा सा येलो कलर की क्वांटिटी मेरे जो वर्क है उसमें ज़्यादा यूज़ होने वाला है, सो इसलिए मैं येलो कलर को थोड़ा सा ज़्यादा ले रही हूँ। और मैं साथ में लेने वाली हूँ ये गोल्डन येलो कलर। ये ऑरेंज कलर नहीं है फ्रेंड्स, ये गोल्डन येलो कलर है। ऑरेंज कलर की शेड थोड़ी सी ब्राइट होती है। सो, इसी तरह से हम जो है ना कलर्स को जो है ना लेते हैं मिक्स एंड मैच करके, यानी कि एक ही फैमिलीज़ के कलर्स हमें चूज़ करने होते हैं जब हम इस तरह का वर्क करते हैं। और साथ में मैं जो यूज़ करूँगी इसमें मैं ब्लैक कलर, मरून कलर और वाइट कलर, यानी कि हर कलर को थोड़ा थोड़ा यूज़ करूँगी, लेकिन जो येलो कलर है वो हमारा बेस कलर है और इसमें मैं एक्रोफिक्स डाल रही हूँ। और फ्रेंड्स, एक्रोफिक्स की मात्रा मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि बहुत ध्यान से इसकी क्वांटिटी डालनी पड़ती है। कलर के वन फोर्थ का भी वन फोर्थ हम जो है ना एक्रोफिक्स डालते हैं ताकि हमारा जो कलर है ना वो जो हमारे fabric पर अच्छे से स्टिक कर जाए। सो इस तरह से हम इसको जो है ना बनाते हैं, कलर्स को रेडी करते हैं और उसके बाद वर्क करते हैं। सभी कलर्स में मैंने एक्रोफिक्स ऐड किया है और सभी कलर्स को रेडी करने के लिए हमने पानी का यूज़ नहीं किया है, क्योंकि जो हमारी ये एक्रमा इन डाइज आती हैं ये लिक्विड बेस कलर होती है, यानी कि बहुत लिक्विड ही होती है, बिल्कुल पतला कलर होता है और इसको हमें मैनेज करना होता है हमारे fabric पर। सो, इस तरह से जो है ना, और आज मैं नो हम मेरी फेवरेट जो फिलब्रेट ब्रश है और फ्लैट ब्रश है उसको छोड़कर मैं वर्क करने वाली हूँ हमारी इस राउंड ब्रश से। तो देखिए मैंने एक ही ब्रश से सारे कलर मिक्स कर दिए, क्योंकि सबसे पहले मैंने लाइट शेड मिक्स की है, फिर डार्क शेड और फिर सुपर डार्क। तो इस तरह से अगर हो तो आप भी कर ली लिया कीजिए, क्योंकि कई बार हम लोग जब वर्क करते हैं ना तो हम डार्क को अगर पहले कर लेते हैं तो लाइट कलर ख़राब हो जाता है, लेकिन जब हम लाइट कलर पहले करते हैं तो डार्क कलर ख़राब नहीं होता है। तो देखिए मैंने पेंसिल से ड्रॉ करने की तो आपको पता है मेरी आदत है नहीं, क्योंकि मैं बनाना चाहती हूँ बिल्कुल ओरिजिनल कंटेंट। ओरिजिनल कंटेंट बनाने के लिए आपको जो आपके हेल्पिंग हैंड्स हैं ना, ट्रेसिंग पेपर और पेंसिल्स, इनको साइड में रखना पड़ता है। जो मैं जहाँ भी पेंसिल्स यूज़ करती हूँ ना फ्रेंड्स, वो सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए यूज़ करती हूँ, ताकि आप लोगों को सीखने में कोई दिक्कत ना हो। तो इस तरह से ना मैं जो मेरा अंदाज़ा है, मेरी इमेजिनेशंस हैं, उसको मैं यूज़ करके वर्क करती हूँ। पहले मैं चाहा था कि मैं जो मेरा येलो कलर है ना, गोल्डन येलो कलर, सॉरी, जो मेरा लाइम येलो कलर है, मैं सिर्फ इसको यूज़ करने वाली थी, लेकिन ये थोड़ा सा ना मुझे ज़्यादा ब्राइट लगा, सो मैंने इसमें शेडिंग दी गोल्डन येलो कलर की। आप चाहें तो ऑरेंज कलर की भी शेडिंग दे सकते हैं, लेकिन मुझे बहुत सूदिंग सा ये dupatta बनाना था, क्योंकि ये जो fabric है ना बहुत सूदिंग होता है हमारे समर सीज़न में, और समर सीज़न आ रहे हैं उसी के अकॉर्डिंगली हमें वर्क करना था। और फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी बना है, यानी कि जो हम fabric कलर्स यूज़ करते हैं ना हमारे रेडीमेड, उससे ज़्यादा ये सॉफ्ट बना है। तो देखिए मैंने बिल्कुल अपने अंदाजे से फ्लावर बनाया है और ये आपको जो है ना बहुत आसानी से समझ में भी आ रहा होगा। सो मैं आज आपको डिज़ाइन नहीं सिखा रही हूँ, मैं सिखा रही हूँ डाइज़ को यूज़ करने की बारीकियाँ और अलग-अलग तरह के फैब्रिक्स पर अलग-अलग तरह के कलर्स को यूज़ करने के तरीके। सो सिल्क कलर भी हम जल्दी ही लेके आने वाले हैं, बहुत सारी डिमांड आ रही है, बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि सिल्क पेंटिंग सीखना चाहते हैं, सो वो भी बहुत जल्दी आएगी फ्रेंड्स। सो आप थोड़ा सा ना आ, मेरा साथ दीजिए और ऐसे ही जो वीडियोज़ हैं ना उनको देख कर परख कर और मुझे कमेंट सेक्शन में बताते रहा कीजिए। तो आपके हर एक जो क्वेश्चन है, आपका हर एक जो भी जहाँ भी आपको दिक्कत है, मैं उस चीज़ को सॉल्व करूँगी। तो ये जो मैं शेडिंग दे रही हूँ ना फ्रेंड्स, ये बहुत कम दे रही हूँ इसमें, क्योंकि मुझे ना इसमें बहुत जो है ना लाइट सी ही शेडिंग रखनी थी, अलग कलर को ज़्यादा शो ही नहीं करना था। लेकिन ड्राई होने के बाद फ्रेंड्स आपको पता है कि कलर की जो कंसिस्टेंसी है वो चेंज हो जाती है थोड़ी सी और थोड़ा सा ना fabric में वो ऑब्ज़र्व हो जाता है। तो यहाँ देखिए इस तरह से मैं तीन फ्लावर्स बनाने वाली हूँ और डिज़ाइन तो मैं खैर आपको सिखा ही नहीं रही हूँ, लेकिन फिर भी आप लोग देख लीजिए, अगर आप चाहें तो ये डिज़ाइन भी बना सकते हैं। बहुत सोबर सिंपल सा, बहुत इजी और बहुत ही जल्दी बनने वाला ये dupatta है और मैं तो लिनन पर कर रही हूँ, आप किसी भी fabric पर कर सकते हैं। अभी जैसे समर सीज़न आ रहा है तो उसमें हैंड पेंटेड जो वर्क है ना बहुत चलता है और बिज़नेस का आइडिया जो मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ ना वो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, वो आप लोग भी उसको जो है ना बहुत अच्छे से कर सकते हैं। सो ये देखिए ये फ्लावर भी हमारा रेडी हो गया है और अभी ये जो वर्क है ना ये बिल्कुल गीला है। जो मैंने इसमें सेकंड कलर की शेडिंग दी है ना वो गीले में ही देनी है फ्रेंड्स, नहीं तो जो हमारे लिक्विड कलर है एक कलर सूखने के बाद ना दूसरा कलर fabric में एब्जॉर्ब नहीं हो पाता क्योंकि वो ऊपर ऊपर रह जाता है कलर के, और हमें चाहिए कि वो बिल्कुल अच्छे से fabric में मिक्स हो जाए। तो इस तरह से हमें वर्क करना है और इन चीज़ों को ना ध्यान में रखना है। और बिल्कुल एक ही साइड में मैं ये जो शेडिंग कर रही हूँ, जो टू टोन की शेडिंग होती है ना फ्रेंड्स एक्रामाइन डाइज के साथ, वो इसी तरह से होती है। हम कई बार जो हमारे fabric कलर्स यूज़ करते हैं उसमें जब हम शेडिंग करते हैं तो उसमें तो हम सूखने के बाद भी करते हैं तो भी हमारा ड्राई इफेक्ट आ जाता है और बहुत अच्छे से वो हमें दिखाई देता है। अगर हमने इसमें बाइंडर मिलाया होता कलर में तो हम इसमें भी कर सकते थे, लेकिन अभी जो डायरेक्ट कलर है उसको हमने यूज़ किया है। तो अब ये जो लीफ है ना ये बना रही हूँ मैं सैप ग्रीन कलर से फ्रेंड्स। सो कलर्स तो आप अपनी चॉइस के कोई भी ले सकते हैं और इस तरह से ना कोई भी शेप साइज़ जो है ना आप अपने आप चुन सकते हैं। लेकिन मैं आपको अब फिर भी यही कहना चाहूँगी, पेंसिल्स को, ट्रेसिंग्स को अगर आप जितना छोड़ेंगे ना आपकी पेंटिंग उतनी ही ज़्यादा निखरेगी। और ये कैसे करना है आप लोग वीडियो देखिए, मेरी सभी वीडियोस देखिए और उससे सीखिए। मैं कभी भी पेंसिल्स का यूज़ नहीं करती क्योंकि ब्रश से भी मिस्टेक करेक्ट हो सकती है फ्रेंड्स। कई बार हमारी जो पेटल्स है उनकी शेप्स है इधर उधर हो जाती है तो हम थोड़ा सा घटा बढ़ा कर देखिए, अब यहाँ मैंने थोड़ी सी शेप चेंज की है ना, इसी तरह से हम ब्रश से भी कर सकते हैं। आप छोटे छोटे रफ फैब्रिक्स पर बनाइए, बहुत अच्छे से ना आपका जो वर्क है वो खिल कर आएगा और बहुत नेचुरल और ओरिजिनल वो वर्क लगता है। तो देखिए बहुत अच्छे से ये मिक्स एंड मर्ज हो जाता है जब तक ये गीला रहता है कलर, और लिक्विडी कलर होने की वजह से थोड़ा सा तो ये आपका जो है ना स्मज भी करता है, लेकिन उस स्मज को रोकने के लिए हमें सबसे पहले ना सेंटर से शुरुआत करनी होगी हमारी किसी भी पैटल की। तो इस तरह से देखिए ये जो है ना वर्क है ये हम करेंगे। और अब देखिए ये मेरा जो dupatta फ्लावर है ना ये मेरा ड्राई हो चुका है क्योंकि सबसे पहले किया था।
यहाँ पर सेंटर में मैंने दिया थोड़ा सा मरून कलर, ये डाइज कलर का ही मरून कलर है फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं ना थोड़ा सा स्मज हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, ये हैंड पेंटेड है, छोटा मोटा तो हम जो है ना मैनेज कर लेते हैं, लेकिन ये भी नहीं दिखने वाला है जब हमारा फाइनल वर्क कंप्लीट हो जाएगा। सो इस तरह से इसको करने के बाद ना हमें इसमें से ये पोलन जो है ना ये बनाना है और इसको भी एक लाइन लगाकर छोड़ दीजिए अगर आपका कलर गीला है तो, क्योंकि वो अपनी जो शेप है ना वो ले लेगा और अपने साइज़ का वो हो जाएगा। अगर ये स्मज हो रहा है तो यहाँ भी हमें इसमें पोलन्स और भी बनाने हैं। सो उसके बाद हम इसको जो है ना करेक्ट करेंगे। और अब ये देखिए, ये जो ब्लैक कलर यूज़ कर रही हूँ ये भी मेरा लिक्विड कलर ही है जो मैंने एक्रामाइन डाइज में कलर है। तो इस तरह से मुझे इसको जो मेरा पैट स्टाइल है, मतलब मुझे टूटी हुई आउटलाइन पसंद है, वही आउटलाइंस मैंने इसमें दी है। सो फ्रेंड्स, ये भी किसी कस्टमर का ही dupatta है। सो आप जो है ना अपनी पसंद से कोई भी इसमें मॉड्यूलेशन कर सकते हैं, कोई भी आप इसमें जो नया तरीका है ना वो आजमा सकते हैं। लेकिन हाँ, इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा, करने में बहुत मज़ा आता है, फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है और काम भी बहुत जल्दी हो जाता है। क्योंकि हमें fabric कलर से जब हम पतला करके करते हैं तो वो स्मज होता ही होता है, लेकिन डाइज कलर को जब हम यूज़ करते हैं ना तो पतले तो वो होते हैं, लेकिन वो इतना ज़्यादा स्मज नहीं करते हैं, वो कपड़े पर एक जगह पर स्टिफ हो जाते हैं। अगर ज़्यादा गीला रहता है तो ही थोड़ा बहुत स्मज वो कलर होता है। और छोटे छोटे से फ्लावर्स या इसी तरह से खुला खुला सा कोई भी डिज़ाइन लेकर उस पर ट्राई कीजिए, आपको मज़ा बहुत आने वाला है इसको करने में फ्रेंड्स। सो इससे जुड़ी अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है ना, कहीं पर भी कोई भी परेशानी होती है तो मुझे ज़रूर से ज़रूर बताइएगा, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूँगी और पूरा कोशिश करूँगी कि कहीं पर भी आपको कोई दिक्कत ना आए, मैं आपकी हर क्वेरी को सॉल्व करूँगी। सो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बता दीजिएगा अगर आपको कहीं पर भी परेशानी हो। और हाँ, आप फिर मुझसे ये क्वेश्चन बहुत बार होता है कि ये डाइज कलर्स मिलते कहाँ से हैं। सो फ्रेंड्स, ये ऑनलाइन अवेलेबल हैं, आप अमेज़ोन पर या किसी पर भी आप चेक कर सकते हैं, आपको बहुत इजीली ये मिल जाएंगे। और इनको लंबे टाइम तक हम स्टोर करके रख सकते हैं, लेकिन जब हम बाइंडर के साथ कलर को यूज़ करते हैं ना तो उसको हम लंबे टाइम तक स्टोर करके नहीं रख सकते, क्योंकि उस पर ऑयल कंटेंट होता है। सो ऑयल अलग हो जाता है और कलर हमारा फिर ख़राब हो जाता है। So as it is colour को रखिए और फिक्सर को भी तभी ऐड कीजिए जब आपको ज़रूरत है। ऐसे आप ऐड करके मत रख लीजिएगा कलर में, क्योंकि फिक्सर जो है ना वो कलर को थोड़ा सा चिपचिपा होता है तो वो कलर में भी उसकी कंसिस्टेंसी आती है। लेकिन जब हम वर्क करते करते उसको यूज़ करते हैं ना, हम थोड़े थोड़े में मिलाते चलते हैं, तब हमारा जो वर्क है वो ज़्यादा चिपचिपा नहीं होता और बिल्कुल fabric के लेवल का रहता है। सो ये चीज़ें कुछ है बातें आपको ध्यान में रखनी होंगी जब आप dyes कलर्स के साथ यूज़ करते हैं। अभी पाउडर कलर्स को भी मैं आपको यूज़ करना बताऊंगी, काफ़ी टाइम से इसकी भी डिमांड थी। सो पाउडर कलर्स को किस तरह से यूज़ करते हैं वो मैं जल्दी ही आपके लिए वीडियो लाने वाली हूँ। सो आज तो एक्रामाइन dyes क्योंकि सभी का बहुत फेवरेट था और बहुत दिनों से इस चीज़ के लिए ना आप लोग जो लाइव मेरी वीडियोस थी वो देखते थे। और अब देखिए, अब मैं आपको पूरे दुपट्टे का व्यू दिखाती हूँ, आप खुद ही बताइएगा आपको कैसा लगा। सो ये देखिए, मैंने छोटे छोटे फ्लावर्स ना बीच में बनाए हैं और जो कॉर्नर थी दोनों कॉर्नर, चारों कॉर्नर्स पर मैंने तीन तीन फ्लावर्स का सेट बनाया है। सो इस तरह के डिज़ाइंस को आप भी यूज़ कीजिए, एक ही दिन में dupatta बन जाएगा और बहुत ज़्यादा ये खूबसूरत लगने वाला है। सो ये देखिए, मैं इसको थोड़ा सा वियर करके भी दिखा रही हूँ ताकि आप लोगों को इसका थोड़ा सा लुक समझ में आ जाए, थोड़ा सा पता चल जाए किस तरह से इसको आप कैरी करेंगे या किस तरह से आप इसको यूज़ करेंगे। सो मुझे ये बहुत अच्छा लगा, आपको पसंद आया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपको fabric.